क्या 2.5 साल से सोया हुआ शेर वाकई अब जाग चुका है? मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ Nifty IT Index की और आप देख सकते हैं कि आज के दिन उसने 52 weeks का हाई बनाया है यानि अगर आप यहाँ पर यह value देखें, 52 week की range है 39,237.7 मगर अगर आप Nifty IT Index के day की range देखेंगे तो यह है 39,567 यानि आज इसने 52 weeks का हाई लगाया है तो बात आती है कि Nifty IT Index में क्या करना चाहिए? ऐसे कौन-कौन से ETF या फिर unique mutual funds हैं जो Nifty IT Index में इंवेस्ट करते हैं और आगी जाकर के वह कैसा returns दे सकते हैं? इसके बारे में हम जानेंगे इस informative वीडियो में इस वीडियो को पूरा जरूर देखें क्योंकि आपको शायद पता नहीं होगा कि IT सेक्टर में भी 3 different indexes हैं और सभी के returns अलग-अलग हैं जिनके बारे में मैं आपको इस वीडियो के दौरान बताऊंगा और इस वीडियो के last में मैं आपको एक unique fund बताऊंगा जिसने IT सेक्टर की पिछले 2-3 साल की गिरावट को किनारे रखते हुए काफी बहतरीन returns दिये हैं और वह ऐसे returns क्यों दे पाया है? उसका भी कारण मैं आपको अंत में बताऊंगा तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखें तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं Nifty IT Index के candlestick charts है और आप देखें कि ये daily chart है और अगर आप देखेंगे कि अगर मैं एक parallel line यहां से draw करू तो मुझे clearly दिख रहा है कि इस index का breakout हो चुका है और अगर आप आज का ये candle देखें यानि इसने 52 week का high बनाया और उसके बाद में वापस नीचे जाके close किया तो कुल मला करके देखा जाए तो एक बढ़िया breakout है मगर ये breakout आगे भी sustain करेगा की नहीं ये देखना important होगा अब अगर आप इसे थोड़ा सा और पीछे लेकर के जाएंगे जैसे मैं है आप पर लेकर के गया तो देखें कि 2020 यानि COVID के बाद से एक बहुत ही खतरनाक rally आई थी और आपको भी पता होगा कि COVID के बाद से यानि 2020 से लेकर के 2022 तक ये समय है लगभग जैनवरी 2022 के आसपास का तो यहां तक IT सेक्टर में बहुत ही भीषड rally हुई थी और सभी तरह के stocks ने multiple return दिया था मगर हुआ क्या आप देखें ये जो जैनवरी 2022 के आसपास का समय दिखा रहा है यानि इसका high कितना है 39,533 के आसपास और आज देखें उसी point पर जाकरके ये वापस लोटा है यानि आप कह सकते हैं कि ये जो 39,500 वाला point है ना ये Nifty IT Index का काफी बड़ा resistance है मगर मुझे ऐसा लग रहा है कि पिछले 2,5 साल से ये IT सेक्टर काफी undervalued रहा है और आप देखें इसके graph का pattern देखें कभी बढ़ता है, कभी गिरता है, फिर बढ़ा, फिर गिरा, फिर बढ़ा, फिर गिरा यानि ये सेक्टर काफी अधिक sideways रहा है आप देखें लगबग 2,5 साल का समय हो चुका है तो एक लंबा time correction हमने Nifty IT Index में देखा है और आप देखेंगे कि market की condition अभी काफी अच्छी है और ये सेक्टर परफॉर्म नहीं कर रहा है तो मेरे हिसाब से chances ये हो सकते हैं कि अभी ये थोड़े correction होने के बाद में ये वापस से उपर जाए तो अब बाताती है कि इस तेजी को या इस माहौल को play कैसे करना है तो देखें इसके लिए आप चाहे तो बहुत ही specific stocks को खरिदा है जो IT sector से belong करते हैं मगर वह सबके बस की बात नहीं है तो इसके लिए एक बहतरीन option है ETF नहीं तो mutual funds तो मैं यहाँ पर आपको एक एक करके सभी ETFs के बारे में बताऊंगा अब आप मेंसे कई लोग ऐसे होंगे जो पिछले 2-3 सालों से Nifty के IT Index में इन्वेस्ट कर रहे होंगे आप मुझे कमेंट करके बताईए कि पिछले 2-3 साल से कौन IT Index में या तो किसी ETF या फिर mutual fund के माध्यम से इन्वेस्ट कर रहा है अगर वो ऐसा कर रहा है तो आगे जगर के उसको काफी फायदा हो सकता है क्योंकि अब ऐसा लग रहा है कि Nifty Index में overall breakout आने वाला है मगर कुछ लोग ऐसे होंगे जो short term यानि momentum प्ले करना चाहते हैं तो उनके लिए भी ये सही समय हो सकता है पर यहाँ पर एक बात ध्यान दें कि ये जो भी information मैं आपको दे रहा हूँ ये केवल मेरा personal opinion है और यहाँ पर investment की कोई भी राय नहीं है अगर आपको किसी भी ETF या mutual fund या stocks में invest करना है तो अपना research जरूर करा है तो अभी हम लोग जिस index का chart देख रहे थे वह था Nifty IT Index देखें तो Nifty IT Index अगर आप देखेंगे तो इसमें कुल 10 कमपनिया हैं और ये 10 कमपनिया टॉप की 10 कमपनिया हैं तो अगर आप थोड़ा नीचे आए तो देखेंगे कि ये जो Nifty IT Index है उसकी rebalancing semi-annually होती है और अगर company की बात करें जैसे मैंने आप से खा कि 10 कमपनिया हैं तो देखेंगे सब top class की कमपनिया है Infosys है, TCS है, HCL, Tech Mahindra, Wipro, LTI, Maintry, Persistent, Coforge, Emphasis और LTTS और इसके percentage भी आप देख सकते हैं जहां पर top 3, यानि Infosys को 27, TCS को 24.8 और HCL को 9.71 यानि ये तीनों मिला करके, बलकि कहूं तो Infosys और TCS मिला करके ही लगभग 50% का वेटेज हो जाता है अब आप यहां पर इस Index के Return भी देख सकते हैं और आगे मैं आपको बताऊंगा कि इस Nifty IT Index पर based ETFs कौन कौन से हैं तो देखिए, अगर आप पिछले एक साल का Return देखें, तो इसने दिये हैं लगभग 25% का Return और वाकई आपने भी चार्ट देखा, Nifty IT Index का तो आपने देखा कि वह कितना sideways रहा तो उतने के बाद भी, अगर ये एक साल में लगभग 25% के Return दे रहा है तो ये काफी बढ़िया बात है, पर ये सक्टर वाकई में पिछले 2-3 सालों से थोड़ा सा undervalued रहा है पांस साल का Return देखें, 20.25 अब यहाँ पर एक बात खास तोर पर आपको ध्यानक नहीं है कि ये जो Nifty IT Index है, उसमें maximum to maximum large cap stocks है जो हम अभी आगे देखेंगे इसके लिए आप देखेंगे कि इसका dividend yield भी काफी अच्छा है, 2.2 और अगर हम इस index के fluctuations की बात करें या volatility की बात करें आप देखें, मैंने यहाँ पर एक line chart लगा दिया है और यह monthly chart है तो आप देख सकते हैं कि कभी यह बहुत जदा जाएगा उपर, फिर नीचे आजएगा फिर देखें कितना volatility है, देखें, लगातार कभी नीचे उपर, नीचे उपर मतलब अब यहाँ से देखें, यह COVID होना टाइम है, यह बिल्कुल उपर गया, फिर यह नीचे आया, फिर यह उपर गया, फिर नीचे आया, फिर उपर गया तो कुल मिला करके आप देख सकते हैं कि यह जो Nifty IT Index है, उसकी long term volatility काफी काफी अधिक है और इसलिए मेरे हिसाब से Nifty IT जैसे जो भी sectors हैं, वह एक theme based sector हैं, और यह काफी हद तक cyclic रहते हैं, जो कुछ time में ही perform करते हैं, और बाकी समय में perform नहीं करते हैं तो हमें यह समझना होगा कि इनका समय कब आ रहा है, और उसी हिसाब से हम लोग इसको एक-दो साल तक play करें, और उसके बाद में इसमें से exit ले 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 तो अब हम लोग बात करेंगे कि Nifty IT Index पर based ETFs कौन-कौन से हैं, तो आपको तो पता ही होगा कि Nifty IT Index पर based सबसे famous ETF है, Nifty IT-20, तो यह आपके सामने आ गया है, सबसे famous IT ETF, जिसका नाम है Nippon India ETF Nifty IT, या फिर IT-20 भी कहा जा सकता है, अब अगर इसके return देखेंगे, तो return एक साल मे लगबग 36% है, और 3 साल में लगबग साड़े बारे 13% के आसपास का return है, आप सोच रहे होंगे कि इसके index में और ETF में return में थोड़ा सा अंतर क्यों है, तो वो इसलिए है क्योंकि आप देखेंगे, यह जो data है, यह 28 June का है, तो यह थोड़ा पुराना data है, मगर आप देख र Nifty IT Index में invest करने के लिए केवल और केवल Nifty 20 नहीं है, बलकि काफी सारे ETF है, मैं आपको कुछ examples देता हूँ, जैसे एक और example है, ICIC Prudential का Nifty IT ETF, अब देखेंगे, तो यह भी Nifty IT Index पर based है, वही पर इस return भी देखेंगे, एक साल में 36 और 3 साल में 13, यानि बिल्कुल similar return है, जैसा क Nifty 20 ने दिये है, मैं आपको एक और example दिखा देता हूँ, यह देखेंगे, आपके सामने है, Kotec Nifty IT ETF, और यह ETF भी Nifty IT Index पर based है, return देखेंगे, एक साल में 36 और 3 साल में 13%, यानि यहाँ पर मेरे कहने का मतलब यह है, कि आप Nifty IT पर based कोई भी ETF ले ले ले, तो return जो रहेगा, व इसका जो expense है, 0.18% है, जो की काफी कम है, अब आप यहाँ पर Kotec Nifty IT ETF का trading volume देख सकते हैं, जो है 2.29 lakhs, जो की बढ़िया है, और इसका आप code देख सकते हैं यहाँ पर IT, उसके बाद हमने देखा ICICI Prudential Nifty IT ETF, तो इसका expense ratio देखें 0.20, यह भी almost similar ही है, और यह भी काफी आता है सबसे famous IT ETF, जो है Nippon India ETF Nifty IT, या फिर ITBs, तो इसका expense ratio देखें 0.22, यह बाकी तीनों में आपको थोड़ा सा अधिक दिखेगा, पर यह भी काफी कम है, अब अगर volume की बात करें, तो आप देख सकते हैं कि इसका volume है 1.4 crores, यानि अभी हाल फिलहाल में, trading volume सबसे top class का चलना है, और इसमें सारे investors काफी जादा रूची दिखा रहा है, इस बात का ध्यान दे, वैसे हमने यहाँ पर 3 Nifty IT ETFs की बात की, ITBs, ICSI, COTEK, और इसके अलावे भी काफी सारे Nifty IT पर base ETF हैं, जैसे कि SBI का है, XS का है, HDFC का है, मगर उन सब के volume जो है, वो थोड़े से कम है, 1 6.39 है, और 3 साल का 12.95 है, तो जाहिर सी बात है, कि हमने चार्ट में दिखाए भी था, कि पिछले 2-2 सालों से, Nifty IT Index ने perform नहीं किया है, इसलिए 3 साल का return इसका 12.95 रहा है, मगर इसका एक और कारण भी है, इसके लिए हमें Nifty IT Index का portfolio देखना होगा, तो जैसे ही हम portfolio पे click करते ह हैं, तो आप देख सकते हैं, कि अगर हम large caps की बात करें, यानि giant plus large, ये पूरा large cap ले लेते हैं, तो लगभग 86% large cap stocks हैं, और मैंने आपको इंडेक्स में दिखाय ही था, कि केवल Infosys और TCS में लाकरके 50% से उपर का weightage है, अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, कि जो mid caps है, वो अच्छा performance नहीं किया है, हाला कि mid और small cap IT ने performance अच्छी दी है, मगर इस Nifty IT Index में small cap तो है ही नहीं, और mid cap की percentage भी लगभग 13-14% के आसपास है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, तो अभी IT सेक्टर के लिए हमने पहला index discuss किया, वो है Nifty IT Index, अब चलिए, अब हम discuss करते हैं, दूसरा index जो कि IT सेक्टर पर ही based है, मगर थोड़ा different है, उस index का नाम है Nifty India Digital Index, जी हाँ, अब यहाँ पर कुछ चीज़ें बदल जाती हैं, थोड़ी सी, अब आप देख सकते हैं कि ये जो Nifty India Digital Index है, उसके लिए खास तोर पर एक India Digital Theme बनाई गई है, तो इस खास India Digital Theme में क IT से related stocks ही नहीं है, बलकि इस से जुड़े हुए allied sector के stocks भी हैं, जिसे हम अभी आगे देखेंगे, अब आप देखेंगे, जहाँ पर एक और Nifty IT Index में किवल 10 stocks थे, और majority यानि 85% stocks large caps थे, वही पर अगर आप Nifty India Digital Index को देखेंगे, तो इसमें 30 stocks हैं, यानि stocks की संख्या बढ़ ग 8.62, लेकिन आपको लग रहा होगा कि ये consumer, telecom, financial तो IT से अलग हैं, जी नहीं, IT से अलग नहीं है, क्योंकि जो consumer services है, वो IT enabled consumer services है, मैं आपको भी आगे समझाओंगा, इसी तरह से telecom जो है, वो काफी कुछ IT से related है, वही पर ऐसी companyya, जो financial services के लिए information, technology प्रदान करती हैं, वो स अर्थी Airtail, telecom, TCS देखिया है, Infosys, HCL, Zomato, Zomato भी आप देखेंगे, तो consumer services में आगया, PB FinTech, Vodafone, Tech Mahindra, IRCTC, तो इस तरही के से ये top 10 stocks आप यहाँ पर देख सकते हैं, और आपको समझ में आ रहा होगा कि Nifty India Digital Index में थोड़ी सी variety है, और इसमें 30 stocks भी हैं, अब return की बात कर ही बात करेंगे, लेकिन आप यहाँ पर देख सकते हैं, कि इसका एक साल का return है 42%, जबकि आपने देखा होगा, कि Nifty IT Index में यही 25% दिखा रहा था, पात साल में 21.96, और since inception इसका return काफी कम है 13.08, वहीं पर अगर हम standard deviation और beta की बात करें, यानि इस index में कितना उतार चड़ाओ ह जिसका नाम है Tata Nifty India Digital ETF, आप यहाँ पर देख सकते हैं, अब अगर return की बात करें, तो आप देखिए कि इसने एक साल में दिये है 50% के returns, वहीं पर आपने देखा होगा, कि जो ITBs है, जो कि Nifty IT Index पर based है, उसने एक साल में 36% के return दी है, यानि almost 15% का return ज्यादा है Tata Nifty India Digital ETF में, तो यहाँ पर आप यह बात note करें, अब इसका return Nifty IT Index से क्यों जादा है, उसके बारे में हम बस अभी बात करेंगे, उससे पहले आप इसका expense देखिए, 0.4, यानि Nifty IT Index से जुड़े, जो भी ETF हमने देखे, उनका double expense इस Nifty India Digital ETF में है, और ऐसा इसलिए है, क्योंकि यह एक specialized theme है तो इसलिए हो सकता है कि इसका expense ratio जादा हो, अब यहाँ पर बात कर लेते हैं volume की, तो अभी हाल फिल हाल में मैंने कुछ दिन से देखा है, कि इसका volume बढ़तो रहा है, मगर फिर भी अभी इसका trading volume एक लाग से कम है, आप देखिए 75,000 के आसपास इसका trading volume है, तो यहाँ पर देखा कि जो Nifty India Digital Index है, उसका return Nifty IT Index से अधिक है, और वो भी थोड़ा मुड़ा नहीं, एक साल में लगबग 15% अधिक है, तो उसका क्या कारण है, तो उसका कारण चुपा है portfolio में, आपने देखा कि जहाँ पर एक और Nifty IT Index में, यह जो large cap था, वो 85% से अधिक था, और mid cap लग 69-70% के आसपास में large cap है, हाला कि अभी भी यह large cap heavy है, मगर एक तो इसमें sectors थोड़े different है, दूसरी बात इसमें mid cap अधिक है, और थोड़ा बहुत small cap भी है, तो sector wise आप देखे, technology, industrials, financial और consumer discretionary, अब आपके सामने हैं तीसरा index, जिसका नाम है Nifty Mid Small IT and Telecom Index, तो इस index की खास बात क है, कि यह mid cap और small cap stocks से बना हुआ है, और सबसे बड़ी बात यह है, कि इसमें IT के लावट Telecom sector के stocks भी है, तो यह खास तोर से mid और small cap segment को ही target करता है, यह काफी अच्छी बात है, और इसका parent index आप देख सकते हैं, mid small cap 400 index, तो अगर आप देखेंगे, तो इसमें कुल stocks है 20, और कि rebalancing जो है, वो है semi-annually, company आप यहाँ पर देख सकते हैं, Persistent, Wodafone, Coforge, Industraverse, KPIT, Tata Lexi, Oracle Financial, Tata Communications, Emphasis, Scient, यानि मेनली आपको यहाँ पर mid cap और small cap company ही देखेंगे, अब आप return देखें, एक साल में 44%, हलाकि यह पुराना return है, अभी यह काफी ज़्यादा बढ़ गया होगा, 5 सा एकर हम लोग बहुत long term में देखें, तो मुझे नहीं लगता कि IT सेक्टर काफी बढ़िया perform करता है, यह आम तोर पर 2 से 3 साल में काफी बढ़िया perform करता है, जैसा कि इसका past data भी इसी चीज़ को confirm करता है, यह चीज़ आप खास तोर से note करें, कि IT सेक्टर और उससे जुड़ लिया है, फिर Nifty India Digital का जो 5 साल रिटर्न है, वो 21.96 है नहीं 22% के आसपास है, पर अगर आप यही Nifty Mid Small IT and Telecom को देखेंगे, तो इसका 5 साल रिटर्न है 36.26, यानि इस इंडेक्स ने short term में भी, यानि 5 साल के अंदर अंदर काफी बढ़िया perform किया है, तो एक साल के अंदर हो सक अंदर भी available रही है, यानि हम लोगे काफी बड़ी चीज मिस कर रहा है, क्योंकि मैंने ये देखा, कि बीते 2-3 सालों में, जो Large Cap IT Stocks हैं, उन्होंने अच्छा perform नहीं किया, मगर Mid Cap और Small Cap ने काफी बढ़िया perform किया है, इसलिए आपने देखा, कि जो Nifty India Digital Index था, उसके रिटर आप ये News देखिए, जो 16 April की है, जो थोड़ी पुरानी है, मगर अभी दे रहा है कि मोतिलाल ओस्वाल Mutual Fund Files, Draft Document with Sebi for 5 Funds, यहाँ पर ETF नहीं, Mutual Fund की बात हो रही है, तो इसमें आप देख सकते हैं, ये Fund देखिए, Nifty Mid Small IT and Telecom Index Fund, यानि मोतिलाल ओस्वाल ने फाइल तो किया Fund की काफी ज़्यादा जरूरत है, और ये बिल्कुल सही टाइम होगा अगर मोतिलाल ओस्वाल इस पर बेस्ट एक Mutual Fund या फिर एक ETF लेकर के आए, तो अब तक आपने समझ लिया कि IT Index पर बेस्ट कुल 3 different-different Indexes हैं, जिसमें की Large Cap, Mid Cap और Small Caps का अलग-अलग percentage हैं, जिसमें सब Small Cap Stocks की अधिकता है, और उसकी performance भी पिछले एक-दो सालों से एकदम top class की रही है, जबकि आप देखेंगे कि Nifty IT Index ने उतना अच्छा perform नहीं किया, तो उस mutual fund का नाम है Franklin India Technology Fund, जी हां, अगर आप इस fund के return को देखेंगे, तो देखें, एक साल में 58.23, यानि अभी तक हमने जि भी 8% अधिक return Franklin India Technology Fund ने दिये हैं, और ये एक mutual fund है, तो आप देखेंगे, एक साल में 58, तीन साल में 20.37, जबकि बाकी लोगों ने 12-13% के return दिये हैं, 5 साल में 27.91, 7 सालों में 24, और 10 सालों में 19.22% के return, यानि overall इसने long term में भी ठीकी ठाक perform किया है, जबकि आप देखेंगे, बाकी जो भी IT Index के ETFs हैं, उनका long term का performance उतना अच्छा नहीं रहा, अब इसका reason क्या है, इसका reason है, कि ये जो Franklin India Technology Fund है वह एक active mutual fund है, और बाकी सब ETF समय देखें, वह passive हैं, और वो केवल एक index को track करते हैं, मगर इसमें लगातार Franklin India Technology Fund का fund manager, अपने stocks को change करता रहेगा, इसलिए इ इसमें भी और भी कई mutual funds हैं, जैसे ICC Technology है या और भी है, उसके return उतना अच्छे नहीं हैं, मगर क्या कारण है, कि Franklin India Technology Fund के return सबसे top class के हैं, इसके लिए हमको portfolio देखना पड़ेगा, अब देखिए, यहाँ पर जो large cap है, वह मात्र 40% के आसपास है, आपने देखा कि जो भी, हमन यही चीज आपको ध्यान में रखती हैं, अब मैंने आपको पहले ही बताया कि IT सेक्टर में small cap और mid cap ने बढ़िया performance दी है, और इसी reason से पिछले एक सालों में Franklin India Technology Fund की performance अच्छी रही है, क्योंकि उसमें large caps का percentage थोड़ा सा कम रहा है, अब आगे देखते हैं कि यह कैसा perform करता है, तो दोस्तों यह तो हो गई IT सेक्टर की बात, और उससे जुड़े हुए तीन IT के indexes, अब आप बताये कि आपको इन तीनों indexes में से कौन सा index सबसे अधिक पसंद आया, खेर यहां पर IT index कोई भी हो, एक बात आपको यहां पर ध्यान देनी है, कि यह जो IT index है, भले ही इस इस IT के अंदर कोई भी index आ रहा हो, वह sectoral या thematic index है, और वह cyclic है, यानि कुछ खास समय के लिए ही perform करता है, इस बात का आप ध्यान रखें, तो अगर किसी को long term के लिए invest करना है, तो उसके लिए आप देख सकते हैं, best smart beta ETFs इस वीडियो में